Good afternoon students. So in previous class we have discussed our subjective test. But again I am telling you, आपने जिस तरीके से सब्जेक्टिव टेस्ट किया है, we don't do like this. हम इस तरीके से आंसर्स अपने स्टेप्स अप मैथ्स में कभी भी इस तरी मैथ्स क्या किसी भी सब्जेक्ट में बिना एक स्टेप के एक प्रॉपर वे होता है क्वेश्चन को करने का। आपके पास एक कुछ पॉइंट्स होते हैं। इवन आप जब हिंदी और इंग्लिश के एसेज भी लिखते हो वहाँ पे भी आपके पास एक पॉइंट्स होते हैं कि आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखना होता है, then उसके बारे में कुछ डिटेल्स लिखनी होती हैं, then अपने एक्सपीरियंसेस लिखने होते हैं, then उसके बाद एट the end आपको कंक्लूजन लिखने होते हैं। आप हर चीज़ में एक प्रॉपर वे, एक प्रॉपर स्टेप को फॉलो करते हो। सो मैथ्स में और ज्योमेट्री में बिना फिगर के आप कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते। Figure is mandatory to draw. आपको फिगर जो है वो बनाना ही बनाना है, चाहे क्वेश्चन में ऑलरेडी बना हुआ है या नहीं बना हुआ है। It is compulsory for you to draw. Second thing, जब आप लाइंस को लिख रहे हो उसका रीज़न देते हो क्वेश्चन में। आप बाकी सब्जेक्ट्स में तो आपको प्रॉपर पूछा जाता है वाई, एंड मैथ्स में आपको वाई नहीं लिखा जाता है। वाई? Because maths में ऑलरेडी पता होता है कि जब आप अपने आंसर्स लिखोगे उसमें ऑटोमेटिकली रीज़न दोगे। सो रीज़न तो ऑटोमेटिक होता है मैथ्स में, और आप विदाउट रीज़न आंसर्स को लिखते हो एंड वो जो आंसर्स होते हैं वो भी गलत होते हैं। वाई? Because आपको पता ही नहीं होता है वो आंसर क्यों आया है, आपके पास कोई रीज़न ही नहीं होता है। जस्ट लाइक रैंडम आपको कुछ भी दिख जाता है तो you can have that value in the copy. और आपको लगता है हमने बहुत सारा टेस्ट किया है, हमने पेपर भर भर के टेस्ट किए हैं, so it means we will get, we will get good marks. No, it is not like this. So अगर आपने टेस्ट, आपने पेजेस शीट्स भरी हैं लेकिन आपने किया क्या है आपको नहीं पता है, उसका प्रॉपर रीज़न ही नहीं पता, आपने अपने आंसर्स ऐसे ही लिखे हैं, तो you will not get marks for that thing. ये सिर्फ इस चीज़ के मार्क्स नहीं मिल सकते हैं कि आपने शीट भरी है so I should get, I should give you the marks. This is not like this. आपको चीज़ें समझनी है। And I have seen many of the time that what you do, you don't watch the videos. आप वीडियोज़ नहीं देखते हो और आपको जो आंसर शीट से, जो मैं आपको आंसर शीट सेंड करती हूँ, आपको वहाँ से जो चीज़ समझ में नहीं आती है वो आप डाउट पूछते हो, मैम मुझे ये समझ नहीं आया। आपने वीडियो देखी, कितनी बार देखी? सेकेंड थिंग, और दूसरी चीज़ कि अगर ठीक है, अगर आपने दो तीन बार देखी है उसके बाद आप मेरे को डाउट पूछ सकते हो, बट ये नहीं कि आप आंसर शीट से आंसर देख रहे हो और आपको समझ में नहीं आया तो ल-, चलो मैम को कॉल करके हम पूछ लेते हैं, ऑल्दो हमने वीडियो नहीं देखी। It is not like this. आप वीडियोस को पहले ध्यान से देखिए, एक बार नहीं समझ आती है दोबारा ध्यान से देखो क्या बोलना चाह रहे हैं। दो तीन बार में जब नहीं समझ में आएगा then you can call me and मैं ask, I am available for you.
बट आप वीडियोस नहीं देखते हो and some of you what you do, जो आंसर्स भेजे जाते हैं आप उन्हीं को ही कॉपी करके मुझे सेंड कर देते हो। सो, ऐसा तो नहीं चलेगा, because अगर ऐसा करोगे तो मैथ्स आपकी वीक होती जाएगी डे पर डे, because level up होता जाएगा, आप वो पिछला लेवल भी समझ नहीं पाओगे और वो अपर लेवल तो फिर आप बिल्कुल ही नहीं समझ पाओगे, और इस तरीके से आप धीरे धीरे मैथ्स में वीक होते जाओगे एंड आपको फिर मैथ्स से और ज़्यादा डर लगने लगेगा। So please try to understand it. आपको इस तरीके से चीज़ें नहीं करनी हैं, आपको चीज़ों को पहले समझना है, कॉन्सेप्ट को समझना है ध्यान से कि एक्चुअल में ये कॉन्सेप्ट होता क्या है, सो that जब आप अपने आंसर्स को लिख रहे हो तो आपके पास उस आंसर को, उस वैल्यू को लिखने का एक प्रॉपर रीज़न हो, एक रैंडम नहीं हो। सिंपल इक्वेशन जैसे जो सिंपल सी चीज़ सॉल्व करने वाली थी, मैं बार-बार रिपीट करती हूँ that which steps you have to follow, आपको क्या-क्या स्टेप्स कैसे कैसे करके फॉलो करना है। Still you don't understand, still आपने सिंपल इक्वेशन जैसे क्वेश्चंस में भी प्रॉब्लम्स करी हैं, उसमें भी आपने गलत किया है। So this is not done. आपको पहले वीडियोस देखनी है, ध्यान से देखनी है and then you will start doing your work. Now in today's class we will start with the objective type test, that, uh, what are your mistakes, or, uh, if you have done all the answers correct then it's well and good, it's excellent कि आपने सारे answers को correct किया है. Uh, so we will start with objective test today.
So this was question number 3. Question number 3 is, without changing the equality, we may dash the same quantity to both sides of the equation. ठीक है, अब यहाँ पे हम वर्ड यूज़ करते हैं मैथ्स में transpose. What does it mean? Transpose means हम एक वेरिएबल को, एक, एक नंबर को, किसी भी नंबर को एक इक्वल, इक्वल के दो साइड्स होते हैं, left hand side and right hand side. तो हम किसी भी वेरिएबल को लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड पे कन्वर्ट कर सकते हैं, और सॉरी ट्रांसफर, ट्रांसपोज किया जा सकता है। So this word is for transpose. Next was write the equation for the following condition twice a number. अब इस कंडीशन के लिए हमें इक्वेशन बनानी है। So how the equation will be form? Twice a number when increased by 7 gives 25. तो अगर यहाँ पे बहुत सारी चीज़, आंसर, ऑप्शंस हैं, 4 ऑप्शंस हैं, करेक्ट ऑप्शन है two x plus seven is equals to twenty five. Now we will get to know that how this answer will be correct, क्यों हो ये होगा, लेट्स do that. सो मैंने इस स्टेटमेंट को दोबारा से यहाँ पे लिखा हुआ है, twice a number Increased by 7 gives 25. मैंने इसको अलग अलग अंडरलाइन किया है। सबसे पहले ट्वाइस, ट्वाइस का मीन्स होता है टू एंड मल्टीप्लाई, टू को मल्टीप्लाई करना। अ नंबर, वो नंबर कौन सा हो सकता है, एक्स हो सकता है। Increased by 7, increased by 7 means plus 7, obviously increase means plus, so plus 7. Now gives, gives means what you will put, equal to sign and 25. So my equation will be 2 into x plus 7 is equals to 25. अब हमने पढ़ा है ये जो मल्टीप्लिकेशन साइन होता है we always remove that. So हम क्या करेंगे, इसको रिमूव करके we will directly write 2x plus 7 is equals to 25. So this would be the answer. So next question was which of the following is a solution of given equation. इनमें से कौन सा जो है वो गिवन इक्वेशन का सोल्यूशन है। सी, इसमें आप दो मेथड यूज़ कर सकते थे, because ये एमसीक्यू क्वेश्चन था, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, तो आप एक एक करके वैल्यूज़ को पुट करके भी चेक कर सकते थे। इस क्वेश्चन में मैं एक छोटी सी मिस्टेक थी जो आपने किसी ने नोटिस नहीं की, बट इट्स ओके। वैल्यू यही होंगी, वैल्यू से वैल्यू में कोई फ़र्क नहीं है, बस क्यू की जगह मैंने एक्स लिख दिया गलती से, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, आप x is equals to 2, तो हम क्या कर सकते हैं, एक एक करके ऑप्शन को यहाँ पे पुट कर करके देख सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे मैंने अगर इसको 2 पुट किया है तो it will become two two ज़ार four plus six ten. Obviously ten is not is equals to 0, so this is not true, ये सोल्यूशन नहीं है। फिर हम ऐसे ही x is equals to minus two को चेक कर सकते थे, it will become 2 into minus two minus four plus six plus two answer आएगा जब हम इसको सॉल्व करेंगे, because we know the integers, हम इंटीजर्स को कैसे सॉल्व करते हैं। सो एंड सेकेंड मेथड क्या हो सकता है कि जिस तरीके से हम स्टेप्स को सॉल्व करते हैं, ट्रांसपोजिंग मेथड या डूइंग सब्ट्रैक्शन और एडिशन, uh, फ्रॉम बोथ साइड्स, वो भी हम कर सकते हैं। ये प्लस सिक्स है तो इधर जो है चला जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा। We will do that also. So अभी इसमें क्वेश्चन 5 के अंदर two q plus six is equals to zero, तो अब क्या होगा, प्लस सिक्स जब राइट साइड पे जाएगा that would be minus six. Next thing क्या होगी, 2 मल्टीप्लाई है तो जब राइट साइड में जाएगा it would be divided. So how it will be, Q is, uh, 2 and 6 के बीच में कॉमन फैक्टर है 2, because 2 के, uh, 2 के उसमें 2 के टेबल में दोनों आते हैं, 6 भी आता है एंड 2 भी आता है। So it will become minus three now. Denominator का 1 वी इग्नोर ऑलवेज, हम हमेशा इग्नोर कर देते हैं। So it will become q is equals to minus three. Now coming to next question. So next is if two adjacent angles are supplementary they form a supplementary means 180 degree. अब एडजेसेंट भी हैं साथ में, दो सबका सम 180 डिग्री भी है। व्हाट डज इट मीन? जब दो कुछ 2 और 2 3 एंगल्स एडजेसेंट होते हैं एंड उनका पूरे का सम 180 डिग्री आता है, it means what are they? They actually are linear pair, because वो पूरी एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। We have done this already in the, uh, revision class of chapter number 6 और chapter number 5. The sum of lengths of any two sides of a triangle is dash the third side of the triangle. हमने पढ़ा है कि Triangle की एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है कि उसकी किसी भी टू साइड्स का जो सम होता है that is always greater than the third side. Equal भी नहीं होना चाहिए। What was the last option? Greater than और इक्वल टू, तो ये नहीं होता है, सिर्फ बड़ा होना चाहिए। अगर इक्वल भी होता है, सपोज करो टू साइड्स हैं 3 and 4 and the third side है 7 सेंटीमीटर, because 3 प्लस 4 7 होता है, तो 7 इज इक्वल्स टू 7, ऐसे में भी ट्रायंगल बनना is not possible. Coming to the next thing, in adjacent figures if L is parallel to M then angle 1 is equals to angle 2. L जो है वो पैरेलल है M के एंड एंगल 1 एंगल 2 के इक्वल है। It is very clearly seen कि ये Z बन रहा है, ठीक है, और जब भी Z बनता है और दो वर्टिसेस पे एंगल बनते हैं, दो कॉर्नर्स पे, Z के दो कॉर्नर्स पे जब एंगल्स बनते हैं, इनको हम ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बोलते हैं। So what we will write in this fill in the blank, this will be alternate interior angles. Corresponding angles F बनाते हैं। वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स तो आपको पता ही है, जब लाइंस क्रॉस करती हैं उसके ऑपोजिट होते हैं। एडजेसेंट एंगल जिनकी साइड कॉमन होती है, वर्टेक्स कॉमन होता है एंड साथ में वो दोनों वो जो कॉमन आर्म होती है, कॉमन साइड होती है, उसके ऑपोजिट तरफ पे बनते हैं। So it is basically 1 and 2 are alternate interior angles क्योंकि ये जेड के वर्टेक्स पे बन रहे हैं। Coming to the next, which of the following makes a right angle? Right angle इनमें से कौन सा बनाता है? Let's first of all figurize it. हम इसको अगर फिगराइज करें, एक इमेजिन करें या फिगर में के थ्रू हम इसको जानने की कोशिश करें तो राइट एंगल 90 डिग्री कौन सा बना सकता है इनमें से?